दैनिक अखबार में छपी एक खबर के बाद upendra kushwaha भाजपा पर न सिर्फ भड़कते हैं बल्कि भाजपा नेताओं को नसीहत तक दे देते हैं। नमस्कार, The India Top देख रहे हैं, मैं हूं आपके साथ बिरजू सिंह। बिहार की 40 लोकसभा सीट में से चालीसों सीट पर जीत का दावा करने वाली भाजपा NDA परिणाम में महज 30 सीटों पर चुनाव जीती है, जिसके बाद भाजपा प्रदेश लेवल पर कल जो है अपने तमाम नेताओं के साथ बैठक कर रही थी और उस दौरान कई जो नेता थे उसमें हार का कारण बता रहे थे कि भाजपा और NDA गठबंधन चुनाव हारी है, तो इसके पीछे का सबसे बड़ा कारण है कि जेडीयू का वोट जो है वो गठबंधन के सहयोगी दलों को नहीं मिला है। और ये खबर एक अखबार में छपी, जिसके बाद upendra kushwaha उस अखबार के कटिंग को फेसबुक पर पोस्ट करते हैं और भाजपा नेताओं को नसीहत तक दे देते हैं। upendra kushwaha उस कटिंग को पोस्ट करने के साथ ही लिखते हैं कि NDA के सभी घटक दलों के नेताओं से करबद्ध निवेदन है कि ऐसी खबरों को पब्लिक डोमेन में जाने से रोकें, बचें, क्योंकि इस तरह की खबरें हमारे आपस में कटुता बना बढ़ा सकती है, आरोप प्रत्यारोप की स्थिति को जन्म दे सकती है। चुनाव परिणाम की समीक्षा अति आवश्यक है, परंतु यह हमारा NDA का आंतरिक मामला है। इसका मकसद हमारी कमियां ढूंढकर मिलजुल कर उसको दूर करने का है, ताकि आगामी विधानसभा चुनाव की फुल प्रूफ रणनीति बनाई जा सके। सार्वजनिक मंच पर चर्चा हमारे मूल मकसद को ध्वस्त कर सकती है। उधर विरोधी आग में घी डालने के लिए बैठे हैं, अतः हम सबको गंभीर होकर अर्जुन की तरह बिहार को फिर से 2005 के पहले वाली स्थिति में ले जाने से रोकने के लिए पुनः प्रयास करना होगा। मतलब भाजपा की बैठक में जिन लोकसभा सीट पर भाजपा और NDA के सहयोगी दल चुनाव हार गए उसको लेकर समीक्षा की जा रही थी। भाजपा खासतौर पर उन सीटों पर समीक्षा कर रही थी जिन सीटों पर भाजपा हार गई, जिसमें भाजपा के जो अलग-अलग जिला के अलग-अलग लोकसभा क्षेत्र के जो नेता थे उन्होंने प्रदेश अध्यक्ष और प्रदेश आलाकमान को इस बात से अवगत कराया कि जेडीयू का जो वोट है, चाहे वो लवकुश हो या फिर अति पिछड़ा वोट हो, वो भारतीय जनता पार्टी को नहीं मिला, जिसके कारण भाजपा चुनाव हार गई। और जैसे ही यह खबर अखबार में छपी, upendra kushwaha ने तुरंत उस खबर को पोस्ट किया और भाजपा के नेताओं को नसीहत दे दी और कहा कि अगर आप ऐसा करेंगे तो फिर विरोधी को मौका मिल जाएगा हमला करने का। विरोधी आग में घी डालने के लिए बैठे हुए हैं। हम लोग अगर किसी में कमियां रह गई या फिर गलतियां हुई तो आपस में बैठकर बातचीत करके इसे सलटा जा सकता है, ताकि 2025 विधानसभा चुनाव में हमारा स्ट्राइक रेट अभी से कई गुना ज्यादा बेहतर हो। upendra kushwaha दिल्ली में है, काराकाट से खुद चुनाव हार गए हैं, दिल्ली में बैठकर वो 25 की रणनीति में लगे हैं। और खबर यह भी चल रही है कि upendra kushwaha नाराज चल रहे हैं भारतीय जनता पार्टी से। चूंकि upendra kushwaha चुनाव हारे हैं तो इसके पीछे का सबसे बड़ा कारण भारतीय जनता पार्टी को बताया जा रहा है और कहा जा रहा है कि भाजपा के नेताओं के इशारे पर पवन सिंह मैदान में उतरे और चुनाव लड़े, जिससे upendra kushwaha की हार हो गई। वो सीट NDA चुनाव जीत जाती, लेकिन पवन सिंह के चुनाव लड़ने से NDA को भारी नुकसान हुआ और upendra kushwaha चुनाव हार गए। लेकिन ये भाजपा के नेताओं की चाल थी ताकि upendra kushwaha को हराया जा सके। हालांकि चर्चा यह भी हुई कि खैर हार गए तो क्या हुआ, भारतीय जनता पार्टी नरेंद्र मोदी जो है वो अपने कैबिनेट में upendra kushwaha को जगह देंगे, राज्यसभा के जरिए कैबिनेट के चेयर पर बैठाएंगे, लेकिन ऐसा फिलहाल होता नहीं दिख रहा है। upendra kushwaha लगातार भाजपा के नेताओं को नसीहत दे रहे हैं। एक और नसीहत उन्होंने दे दी और कहा कि जेडीयू का अगर वोट नहीं मिला तो ये बातें सार्वजनिक मंचों पर नहीं जानी चाहिए, पब्लिक डोमेन में नहीं जानी चाहिए। हम लोग आपस में बैठकर जो है बातचीत कर लेंगे और मामले को सॉर्ट आउट कर देंगे। अगर किसी से गलती हुई या फिर कोई कंफ्यूजन हुआ तो उसको दूर करने की कोशिश की जाएगी। अगर हम लोग इन बातों को जनता के बीच में जाने देंगे तो इससे नुकसान NDA गठबंधन को होगा और इसका सीधा फायदा महागठबंधन इंडिया गठबंधन को हो सकता है। तो upendra kushwaha जो अब तक चुप थे इन सब मामलों पर, वो अब बोलने लगे हैं और शुरुआत भी किए हैं भाजपा के नेताओं से। भाजपा के नेताओं को उन्होंने बड़ी नसीहत दी है और कहा कि कोई भी गलती हुई है तो हम लोग आपस में मिल बैठकर बात करेंगे। विपक्षी पार्टियां आग में घी डालने के लिए बैठी हुई है, वो इंतजार कर रही है कि कब आग दिखे और हम उस पर घी डालकर उस आग को और बढ़ा दे, लेकिन हम लोगों को इन सब चीज़ों से बचना होगा। बहरहाल आपकी क्या राय है, क्या वाकई में जेडीयू का वोट भाजपा को नहीं मिला? आप अपनी राय को कमेंट बॉक्स पर रखिए। अगर आप मेरे चैनल को यूट्यूब पर देख रहे हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए, फेसबुक पर देख रहे हैं तो पेज को लाइक और फॉलो कर लीजिए।